Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, credit card की लिमिट को चुटकियों में बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है तो बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेके आया हूं आपके लिए। सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज की कार्ड की लिमिट को फ्री में आप बैंक अकाउंट में ले पाएंगे। फ्री में तो ले पाएंगे ही, साथ में आपको एक्स्ट्रा कैशबैक भी मिलेगा। अब ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपको कितना कैशबैक मिलता है, क्योंकि जो भी कार्ड आप यूज करेंगे उसके हिसाब से डिसाइड होगा आपको एक्स्ट्रा कितना कैशबैक मिलने वाला है। लेकिन कार्ड की लिमिट टोटली छिहत्तर हजार रुपए तक फ्री में आप बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे आप अगर फर्स्ट टाइम मेरे विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा लीजिए ताकि इस तरह की काम की वीडियोस कभी भी आपसे मिस ना हो। साथ ही मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए, यहाँ पे हर तरह के लूट ऑफर्स के अपडेट्स मैं आपको देता हूँ, आप अच्छा बेनिफिट यहाँ से निकाल पाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दो ऑफर्स बताऊंगा, दोनों को कंबाइंड करके आप सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज की कार्ड की लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर आपको कम करना है तो आप कम भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको यूज करना होगा पेटीएम का। ये दोनों ही ऑफर्स पेटीएम के हैं। सबसे पहले आप अपने पेटीएम अकाउंट को ओपन कीजिए, कैशबैक एंड ऑफर सेक्शन में जाइए, वहां पे आप अपने कैशबैक पॉइंट्स वाले सेक्शन पे क्लिक कीजिए, फिर थोड़ा सा नीचे आइए, यहाँ पे आपको ऑफर्स ऑन पेटीएम दिखाई देंगे। पेज को थोड़ा राइट टू लेफ्ट स्क्रॉल कीजिए तो यहाँ पे आपको लास्ट में एक ऑफर दिखेगा, flat hundred cashback tuition fee payment. आपको इस ऑफर को कलेक्ट कर लेना है। मैं इसे ओपन करता हूं तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, दस हजार रुपए का ट्यूशन फी पेमेंट करने पे आपको फ्लैट सौ रुपए का कैशबैक मिल जाएगा। आपको इस कूपन कोड को कलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास सत्रह सौ कैशबैक पॉइंट्स है पेटीएम में तो आप वो कैशबैक पॉइंट्स देके ये कूपन कोड ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके पास कैशबैक पॉइंट्स नहीं है तो मात्र पंद्रह रुपए का आपको पेमेंट करना होगा, आपको एक ट्यूशन फी का कूपन कोड मिल जाएगा, जिसे हम ट्यूशन फी पेमेंट करने टाइम पे वहां पे चिपका देंगे। दस हजार का ट्यूशन फी पेमेंट करेंगे तो हमें हंड्रेड रुपीज का कैशबैक एक्स्ट्रा मिल जाएगा। इसे आपको कलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप बिल पेमेंट ऑफर्स पर जाइए, यहाँ पे आपको ट्यूशन फी पेमेंट का एक ऑफर दिखाई देगा। यहाँ देखिए, pay tuition fee get flat seven fifty cashback. मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ पे आपको ढाई सौ रुपए का कैशबैक मिलेगा पहले ट्यूशन फी पेमेंट पे, और यहाँ पे आपको पचास हजार रुपए का मिनिमम ट्यूशन फी पेमेंट करना होगा। तो आप अपने किसी फैमिली मेंबर के यूपीआई आईडी में इंस्टेंटली ये ट्यूशन फी पे कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहे तो पचास पचास हजार के तीन बार ट्यूशन फी पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक बार ही रेकमेंड करूंगा। सबसे पहले आप इस ऑफर को एक्टिवेट कर लीजिए, एक्टिवेट ऑफर पे क्लिक करके।
अब आप पचास हजार रुपए का ट्यूशन फी का अमाउंट एंटर कीजिए, वहां पे आपको जो सौ रुपए का कूपन कोड मिला है ट्यूशन फी पेमेंट का, उसे अप्लाई कर दीजिए। तो ये ट्यूशन फी पेमेंट होते ही आपको सौ रुपए का कैशबैक एक्स्ट्रा पेटीएम पे मिल जाएगा। अब देखिए पेमेंट पेज पे मैं आ गया, यहाँ पे पचास हजार के ट्यूशन फी पेमेंट करने पे आठ सौ रुपए का कन्वीनियंस फी लग रहा है। लेकिन दोस्तों ढाई सौ रुपए का कैशबैक तो आपको इस ऑफर के अंडर में मिल जाएगा। पचास हजार रुपए का ट्यूशन फी पेमेंट करने पर सौ रुपए का आपको cashback tuition fee promo code use करने पे मिल जाएगा, यानी साढ़े तीन सौ रुपए का तो आपको कैशबैक मिल गया। आठ सौ रुपए का यहाँ पे चार्ज लग रहा है, यानी साढ़े चार सौ रुपए का एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे चार्ज लग रहा है। तब ये जब पचास हजार रुपए का आप ट्यूशन फी पेमेंट करेंगे, इसे आप कुछ कार्ड्स को यूज करके पेमेंट करेंगे तो आपको फायदा होगा। जैसे कि अमेजोन आईसीआईसीआई कार्ड यूज करके पेमेंट करेंगे तो पांच सौ रुपए का कैशबैक आपको अमेजोन आईसीआईसीआई कार्ड पे मिल जाएगा। तो सारे चार्जेस काटने के बाद पचास रुपए का आपको प्रॉफिट हुआ और पचास हजार की लिमिट भी बैंक अकाउंट में आ गई। Sbi Simply Click card use करेंगे तो 1.25% का कैशबैक मिलेगा एज रिवॉर्ड पॉइंट्स। आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिए। स्टैंडर्ड चार्टर्ड का स्मार्ट कार्ड यूज करेंगे तो आपको 2% का कैशबैक मिलेगा, यानी कि हजार रुपए का कैशबैक मिल जाएगा वहां पे। तो इसमें तो आपको और भी ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। एक्सिस बैंक के कोई भी कार्ड यूज मत कीजिएगा, कुछ भी कैशबैक नहीं मिलेगा। SBI cashback कार्ड पे कुछ भी कैशबैक नहीं मिलेगा। तो इस तरह से दोस्तों इस ऑफर को यूज करके पचास हजार रुपए की कार्ड की लिमिट फ्री में आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तो ये था पहला ऑफर। अब दूसरे ऑफर से आप छब्बीस हजार रुपए की लिमिट को फ्री में बैंक अकाउंट में ले पाएंगे, वहां पे आपको और अच्छा कैशबैक मिलेगा। ये ऑफर है पेटीएम एड मनी ऑफर। यहाँ पे देखिए पेटीएम में आप एड मनी करेंगे मिनिमम तीन हजार तो आपको फ्लैट 2.35% का कैशबैक मिलेगा अप टू थ्री हंड्रेड रुपीज, जो कि आपके फ्यूल वॉलेट में मिलेगा। बाइक कार तो सभी की होती है, फ्यूल वॉलेट में जो पैसे मिलेंगे उसे जाके फ्यूल भरवा लीजिए, एक ही बात है। तो यहाँ पे आप बारह हजार आठ सौ रुपए का पेटीएम में एड मनी करेंगे तो आपको 2.35% के हिसाब से पूरे तीन सौ रुपए का कैशबैक मिल जाएगा। इस ऑफर को आप दो बार एक मंथ में अप्लाई कर सकते हैं। आज अगर आपने अप्लाई कर लिया तो दूसरा बार आप नेक्स्ट डे 24 आवर्स बाद इसे फिर से अप्लाई कर सकते हैं, यानी एक महीने में दो बार अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप बारह हजार आठ सौ, बारह हजार आठ सौ करके अप्रोक्सीमेटली छब्बीस हजार रुपए की लिमिट को पेटीएम वॉलेट में ऐड करते हैं credit card से, तो आपको छह सौ रुपए का यहाँ पे कैशबैक मिल जाएगा। यहाँ पे बारह हजार आठ सौ रुपए पेटीएम वॉलेट में credit card से ऐड करने पे आपको तीन सौ रुपए का ही चार्ज लगेगा, यानी तीन सौ का आपको कैशबैक मिल गया, तीन सौ का आपको यहाँ पे चार्ज लगा, तो टोटल बराबर हो गया, कोई नुकसान नहीं हुआ, कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन अब जो कार्ड आप यूज करेंगे जिसके थ्रू आप ये पैसे पेटीएम वॉलेट में ऐड करेंगे, उस पर आपको जो कैशबैक मिलता है वो आपकी एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो गई।
फॉर सपोज अगर आप अमेज़न आईसीआईसीआई कार्ड से ये लिमिट ऐड करते हैं तो दो सौ साठ रुपए का कैशबैक आपको एक्स्ट्रा कमाई हो जाएगा आपके कार्ड पे। स्टैंडर्ड चार्टर्ड का स्मार्ट कार्ड यूज करते हैं तो वहां पे आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, वहां पे आपको पांच सौ बीस रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो जाएगा। S B I simply click card use करेंगे तो वहां पे one point two five percent का कैशबैक मिलेगा। तो इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए, वो आपका प्रॉफिट हो गया। तो इस तरह से दोस्तों दोनों ऑफर्स को मिला के सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज की लिमिट आप बिल्कुल फ्री में बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। अब आपने जो ये लिमिट बैंक अकाउंट में अगर ले ली है तो उसे आप मोबीक्विक एक्स्ट्रा में इन्वेस्ट कर दीजिए। छिहत्तर हजार रुपए अगर आप मोबीक्विक एक्स्ट्रा में तीस दिन के लिए केवल इन्वेस्ट कर देते हैं तो छिहत्तर हजार का एक परसेंट सात सौ साठ रुपए का इंटरेस्ट आपको केवल तीस दिन में मोबीक्विक एक्स्ट्रा पे मिल जाएगा। तीस दिन बाद उस पैसे को विड्रॉ करके आप अपने कार्ड्स के बिल का पेमेंट कर दीजिए। बिल पेमेंट करने पे भी आपको कुछ ना कुछ कैशबैक मिलेगा उस समय जो ऑफर चल रहा होगा उसके मुताबिक, और सात सौ साठ रुपए का बिल्कुल फ्री के इंटरेस्ट आपको कमाई हो जाएगी तीस दिन में। तो हुआ ना सोने पे सुहागा। फटाफट जाइए और दोनों ऑफर्स का फायदा उठाइए। अच्छी खासी लिमिट भी बैंक अकाउंट में लीजिए और उस लिमिट पे अच्छा खासा कैशबैक भी कमा लीजिए। आशा करता हूँ इन्फॉर्मेशन काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो को एक लाइक करना ना भूले।